वेल्कम टू एन्वी टीवी न्यूस सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकॉन और हमेशा रहिए सच से रूबरू वेल्कम टूबरू न्यूस से रूबरू इजा सुरक कुल भुरी हकी अम्रं बिलिदिना इना कुना मुर्सिरी रुण अली बनी अबी ताली बिल्दी लुण आला अम्र वाला रसुल अला रसुल अला रसुल आला रसुल को रुण लाला रसुल ऍहाठ चुल आला रसुल आला रसुल उर्जुल रसुल व पुल। घुण अला रसुल स्वाम्रम्र मादस्थ सामेन किरा मुह राजीर साथी दिन जनाम रसुल अलाह सुल्ह आरें कि पहर भी करेंगे जो लोग जनाब रसूल अल्लाह सुनलाह वालिवासलम और गीन की बैरुभी करेंगे अल्लाह तुमारक वताला उसे बिजात अदा करेंगे और ऐसा शक्स हर तरह की गुराही से बच्चकर रहेगा आज की राद विश्चकर रहाती है इस सिलसले में मुसल्मानों के मुक्तरिक तबकात है और उनका अलग अलग तर्ज अमल है कुछ लोग इस राद की किसी तरह की फजीलत का इंकार करते हैं और इस राद की जाने वाली अभादत को गुदात करा देते हैं कुछ लोग वो हैं जो इस राद हैं ऐसे ऐसे काम करते हैं कि अगर उसकी आपको तफसील हम बताएं तो आप दंग रहे जाएंगे कि लोग ऐसा भी करते हैं दो दिन पहले हमारे पास एक साब का फोन आया और सुबह से फोन आता रहा इत्फाक से हमने अपने एक अजीज को रिक्षे में लिया और नहीं करते गया तो करने लगे कि साब हमारे यहां किसी का इत्वा हुआ है और शब बराद से पहले हमें खुलागात कराना है यार उनका नजरिया यह है कि जब तक कुछ खास काम न किया जाए उस वकत तक शब बराद से पहले परने वाला बात के लोगों से भी नहीं सकता है इसलिए उसके मिलाने का कुछ एत्माव करना पड़ती है एक तबगा वो है जो जिन्दकी के हर मोड़ पर मकम्ल शरीयत की ताबेदारी और फॉर्मा बर्दारी करना चाहता है उसके लिए आर्ज है के शब बरात की फजीलत के सिलसे में दस सहाबे किराम से रिवायात मौजूद है लहाज़ा दस सहाबे किराम से जहां रिवायात मौजूद हो वहां पर इसी फजीलत का बिल्कुलिया इंकार कर देना हर्गिज हर्गिज इनसाफ की बात नहीं हो से बलके शामान शब बराद के सिल्सले की जो रिवायत है इस में से जितना अभुमकर सिब्दीर, खजरत अली, खजरत उस्मान इपन आज वगरे से रिवायात मर भी है इस सिल्सले में एक पशूर रिवायत हो है, खजरत आईशा सिख्रीपा रजिल्ला अना से मर भी है लोग तरफ काफी जगह है, लोग अगर थोड़ा आगे की तरफ आज़ाएं तो बात वालों को मौका मिले, काफी जगह है खजरत आईशा सिख्रीपा रजिल्ला अना अना फरमाती है एक राद अचानिक मेरी आख खुरी तो मैंने इस तरफ पर जनाब रसुल्ला अना पाकर मैं बेचैन हो गई मैंने दर दोर देखा आप मुझे कही नज़र नहीं आये तो मैंने अपने जिसमे को खब्रा लबेटा और आपके नक्ष कदम को देखकर मैं बाहर आपको तलाश करने के लिए निकली तो अचानक मैंने आपको जन्नत बर्गी में देखा मैं बहा गई तो मैंने देखा कि जन्ब रसुल्ला असलिए लिए लिए वसल्म सजदे की हालत में हैं और आप जारु कतार दो रहें सजदा बड़ा लंबा था तो मेरे दीम में तरह तरह की पद्रुमानी भी पैदा हो रही थी यहां तक के बाद रवायतों में आता है कि मैंने अपने हाद से जन्ब रसुल्ला असलिए लिए के अंगूटे को अधकर दी जन्ब रसुल्यूला स.अथ ऑाद से उठे लिए को मुझे देख कर जो पहला जन्ब रसुल्ला असलिए लिए कि अख़वाध करत वाया कि अ फात्मात दुमें ये गुमान का कि अधर्थ रसूल तुमान का उसका रसूल तुमारे साथ खख तलफी करेगा ख़रत आईशा कहने लगी कि मैंने आगर भी मैं हां कहता तो शायद एक कुफर मी शाबिर हो जाता ये जुला ख़रत आईशा ने अपनी फिरासथ से कह कि अल्ला की रसुल सल्ष लिल्ला विल्हें इन दिल में आया ये शायद अल्ला का कोई हुप में आया हो लहाज़ा आप मुझे छोड़कर किसी और भीनी के कमरे में आप चले गए हो इसलिए में बेचाइन हो गए तना में रसूल लाह सुझ अपने बात को यहीं पर मकमल करके आप में आके इशाद फर्माया कि आईशा जुरेईल आये थे और उन्होंने बताया कि आज निस्क शामान की रात है ये रात इतनी बाबरकत और फजीलत वाली है कि इस रात में अल्ला तबार्ट बटाला गबीले बनुग गल्में की बग्रियों के रेवड में जितने बाल होते है अल्ला तबार्ट बटाला इतने बाल के बगदर अपने तुनहगार बंदों की बख्शिश परमाते हैं और उनके लिए मगफरत का परवाना जानी है इसलिए मैंने सोचा कि मैं जन्नक बखी में जाकर अपनी उम्मत की अफराद के लिए दौा करूं उनके लिए इस्तिफ़ार करूं इसलिए कि इस वक्ते अल्ला की रहमत जोश में खुब्बे में मैंने जो हदीस पढ़ी है ये रिवायत हदरत अलीफ नभी तारिक रजियल्ला को ताला हों से बन्वी है वो फरमाते हैं जनाब रसूल अल्लाह स्थाल्लाह का इर्शाद गिरामी है कि जब निस्ट शाबान की राद याली शब्बराद आ जाए तो तु इस राद में जग कर अल्लाह की अबादत करो रसूल मुन हा रहा और जब राद गुज़र जाए उसके बाद जो दिन आए तो उस दिन रोजा रख रखो राद में क्यों जग कर अबादत करना है ल्लाह के रसूल स्थ अल्लाह वाले जब रहा है वे इन लाह तबारक वतवा ताला इन्जलो इला समाई दुनिया ले गुरूब श्शंस कि इस राद में जैसे इस सुरज डूपता है اللہ تبارک و تعالی آسمانِ دنیا پر مرزولِ اجلال فرماتے ہیں اور اپنے مندوں کی طرف متوجہ ہو کر فرماتے ہیں اللہ بمستنفر فاغفر اللہ ہے کوئی جس نے اپنے گناہوں کا اسے احساس ہو اور یہ معلوم ہو کہ پرانی قریم میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا جس نے اس دنیا کے اندر اور زندگی کے اندر اگر زرہ برابر خیر کیا ہوگا وہ اسے بھی دیکھ لے گا اور اس کا بدلہ بھی اسے بھی لے گا اور جس نے زرہ برابر اللہ کی ناخرمانی کی ہوگی تو وہ اسے بھی دیکھ لے گا اور اس کی سزا پائے گا जिसे मेड़ान महशर में अल्व तबारख हुआesto mh.tा, कुर्सि और अदालत पर जल्वा फ्रोज होना और अल्व तबारे अच्छ मेड़ा का उस वक्त जो जाहो जलान होगा ते हर नभी या रप जाहो ए रप नफसी या रप जाहा होगा तो उसका ये इह्सास उसे मजबूर कर दे और वो इस राद में अल्ला के साँने ज्यांटर तरभ करें कि आल्ला आपके अलावा कोई माफ नहीं कर सके अल्ला हुम्मा इन्नी जलमत। नफसी हम अग 혁एत में बड़तेे मैं ला हुम्मा इन्नी जलमत। नफसी एए मेरे रख मैंने अपने आप पर जुम इचिया जुमन कफीरा और जुम भी थोड़ा नहीं जिन्दगी की हर नशिश तो बरखास हमारी हर महफिन अगर हम उसको तजिजिया करके देखें तो उसमें बेशमार गुना होते हैं और एए मेरे रख आप के अलावा हमारे गुनाहों को कोई माफ देखें फग्फिर ली माफिरतन एला लहाज़ा आप में माफ कर दीजिए आपका माफ कर दीजिए तो ये इहसास हो अल्ला हम नमाज में अपने रख को मनाते हैं और जब शब बरात आती हैं तो अल्ला अपने बंदों को खुद कहते हैं कि है कोई मफरत का तलब करने वाला वो मेरे सामने आए फग्फिर लह और मैं उसे माफ कर दीजिए अल्ला मुस्तर्जिकिन वार्जुका हूँ है कोई अल्ला का वो बंदा जो रोजी रोजगार से परेशान है तक दस्ती और इफलास में उसे बेचैंड कर रखा है वो तद्दीरें करता है लेकिन कोई तद्दीर कारगर नहीं होती है वो आद मेरे सामने आये मैं उसके रिज्द के मसले को हल कर जो हला मिन उगदलन वाफी है कोई क्रिफतार मसीबत युद्ली दुनिया मसीबत और इमतिहान गा है तरी दुनिया कसे बेगं नबचे इस दुनिया में कोई शफ बेगं और ऐसा ये कि उसको कोई परेशानी नहों दुनिया में ऐसा कोई इनसान नहीं वगर भाशद बनी आदब नभाशद और अगर कोई ऐसा शख्स होगा तो वो इनसान नहीं अल्ला फर्माते हैं कि है कोई शख्स जो शदायु का मसाइब का मसाइब का शिकार है वो हमारे सामने आए मैं हलाल अलमश्किलात हूँ मैं सारी मु्श्किलों को डूर कर सकता हूँ मेरे सामने आए ताके में उसे एफ्यत दे अला कजा अला क़जा इस तरह अल्ला तबार कबारक डाला کے बेश्मार फरिश्ते होते हैं जो पूरी दुनिया में आवाज लगाते रहते हैं हता यब्लु अलफज्र यहां तक के सुबह सादिक हो जाती है तक सुबह सादिक तक अल्ला की तरफ से यह निदा आम लगती रहती है और अपने बंदों को अल्ला तबार्द को तला मतमच्छ फरमाते हैं अ कि तुम आओ हम तुमारी सारी प्रेशानियों का तुम्हे मदावा देंगे हर दर्द का दर्मा तुम्हे देंगे और हर परेशानी से तुम्हें निजार मिली barnum, अना मुछमद कभी सा भूस्भानी रहमत दामत बर्कात हम फर्माते हैं कि यहां बर हर जगा जुमला का इस्तेमाल मुफरद हुआ है मुफरद जुमले का मुफरून यह है कि अल्ला तबारक वताला हर बंदे को तनहाई में बुलाता चाहिए अल्ला का एक दरबार वो है जहां बड़ा इज्टमा होता है और लुग कसरत के साथ जमा होते हैं जमाद की नमाद जादा अबजल वो है जिसमे जादा लोग और अल्ला का एक दरबार वो है जो खास दरबार है लुग अपने बंदों को कभी-कभी चाहते हैं कि तेरा बंदा तनहाई में आए इसलिए आज की रात में हम जिस तरह मस्जिद में भर जमा होते हैं कि बयान सुनें कुछ दौा के लिए सबसे बड़ी साधत की बात ये हो कि तनहाई के कुछ लमहाद हमें ऐसे मिल जाएं कि जहां सिर्फ अम हो और सबसे ज़्यादा मुहबद और सबसे ज़्यादा रहन करने वादा वो रभ जो इस काइनात में उससे बड़ा कोई महरवाद और रहीम नहीं है हमारे सामने सिर्फ रभ हो और हमान हो शायर एक शेयर कहता है कि मैयाने आशिको माशूक रम्जेस किरामन कातिवीरा हम खबरनेस कि कभी कभी अल्ला उसके बंदे के दर्मियान ऐसी तनहाई में अल्ला से राजो न्यास होती है कि फरिश्टों को भी कभी खबर नहीं होती है कि इसने अपने बंदे से किस तरह का ताल्लुब जोड़ा और अल्ला से क्या उसने कर दिया कि अल्ला तबार्ट शाला को उसकी यादा अतनी पसंद होती है कि अल्ला उसे ऐसा राज मना देते है कि फरिष्टों तक को इसकी खबर नहीं हुए अल्ला घड़ी और घंडे को नहीं देखता है अल्ला ये देखता है कि दिल की गहराई से उटने वाली जो आवाज है उस आवाज में कितना खुलूस है और वो खुलूस का ये चंद लम्हा जो है वो अल्ला के यहां अगर तबूल हो जाए तो पुरी राग पर भारी है मैंने जो हदीथ खदत आईशा की मैंने नकल की है अगर आप इस हदीथ में भी गोर करेंगे तो आप देखें जनाब रसूल अल्ला रस्म ने इस रात में जो अबादत की है तो इस अंदास पर की है कि बादू में हदत आईशा आराम कर रही है तो उनकों भी आप ने खल नहीं पहुंचने दिया और इस तरह से आप चुट्चे से जो है खबरिस्तान में जाकर आप अल्ला के सामने रासो न्यास और उजारो पतार आप रोड़ें इसलिए जहां हम वजिलत की नरातों में कुछ सुनने सुनाने का मामूल होता है हमारी सिंदे की एतनी मस्रूफ हो गई है कि हमें बहुत पहले से इसका मौता मैस्सर नहीं आता है तो हम इन मजमूं के बाद रात के एक बड़ा हिस्सा है हमारी कोशिश हो कि हम रात के इन हिस्सों के अंदर अल्लह तबारक वटाला से तनहाई में मुलाबात करें और अपनी बात बराह रास लेकरें शब्रात के सिलसले में बहुत सारी रवायते हैं जिसमें बेपना अल्लह तबारक वटाला की तरफ से मगफरत का एलान होता है बाद रवायतों में आता है कि जनाब रसूल अल्लह से तनहाई के इस रात में अल्लह तबारक वटाला हर शखस की मगफरत कर देता है सिवाए दो शखस की रजुलू मुश्रुकु वो शख्स जिसकी जिन्दगी में शिर्क की गंदगी है अल्ला ऐसे शख्स को इस मुटद्दस रात में भी माफ नहीं खर्माते है वो रजुलू फी कल्बही शहना और ऐसा शख्स जिसके दिल में कीना हुआ अल्ला कीना परवर शख्स की भी इस रात मफरत नहीं करते है अल्ला तुमारा को ताला मौकर कर देते हैं कि देखें ये कब तक अपने दिल से कीने को दूर करता है कीना कहते हैं किसी की दुश्मनी दिल में इस अंदास पर अपने दिल में पैवस्त कर लेना कि हर वक्त भी इस फिराफ में हो कि जन मुझे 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 लेगा हम इसको नुफसान पहुँचाएंगा अल्ला तबारे बताला चाहते हैं कि बंदे का ये सीना हर तरह के कीना से पाक हो और इसका सीना मिसले आईना हो इसलिए कि ये दिल जो है वो आल्ला के जलाल व जमाल के अकस के देखने की जगह है kann है किस त दिल जो है बिल्कु छुझा साफ और सूथरा है इसी तरह रिवायतों में आता है कि अल्ला तबारे कुझा इस रात में नाफर्मान भो जो अपने वालतेईन की नाफर्मानी करता हो आपको कि मगधरत नहीं फर्माते हैं अईसे शफ最も की मगधरत नहीं करता नहीं फर्माते हैं जो शराब का आदी हो नशे का खुगर हो अईसे जो अइसे आपको आपको काओ हुग cavity फर्माते हैं जो किसी नाजाइज रिष्टे में कुझतला और एक गुना तो बहुत आम है जो उसे मतलब ये कि इसके बगएर हम समझते हैं कि फैशन हासिर होई नहीं जबता है और वो ये हैं कि आदमी की पैंट ये उसकी एजार जो है उतकने से नीचे हो अगर तबार्थ उसकी तरफ रहन की नजर नहीं डागता है पर दोस्तों आज की रात अल्ला का दरिया रहमत जोश में अल्ला देने पर आए हैं हमें अपने आप को लेने वाला बनाज़ इसके लिए हमें इसी वस्तूल के साथ हम रात को जगे अगर इस तरह का कोई गुना हमारी जिन्दगी में है तो उससे तूबा करें इन रातों में जग कर अबादत करना मस्तहब है ख़दीश के मशूर किताब तर्धीम तर्धीम उसमें जनाब रसूल अल्ला के ख़दीश मन्तूल है आपका इर्शाद इगरामी है कि मन वजबत मन अहियल लयाली अल्खमस वजबत लगु जनाब के जो शख से पौँच रातों में जग कर अबादत करता है अल्ला तबारक वजबत उसके जन्नक को वाजिबत रात देते हैं तीन रात तो मसलसल आड़री नवी और दस्वी की जिलहिचकी है और इस फिद्र की रात और निस्व शाबान की रात इसलिए हम इस रात की फजीलत को सामने रखगर अल्ला तबारक वजबत आला हमें जितनी अबादत की तव्फीद दे दें ये उसका गरम है और उसका फजबत है अल्वक्ता आज की रात की कोई मखसूस अबादत नहीं है जिसकी तौफिक मिल जाए नफिल नमाज पढ़ें तहजुद पढ़ें साहतु तस्वी पढ़ने तजा अमरी है हमको उसको अदा करने का एक मौका मिल गया है मारी जिन्दगी में जो फराइप छूटे हैं हम उसकी तलाफी कर लें कौान की तिलावत है जिकर असकार है बाद लोग ऐसा समझते हैं कि आज की रात मखसूस तो पर सलात तस्वी है ऐसा नहीं है अगर कोई शफ्रादी नहीं पढ़ सकता है तो किसी हाफिस को किसी जानकार को आदमी कता है अब तो बढ़ाओ के मारे पीचे पढ़ेंगे तो मेरे दोस्तों ये सलात तस्वी है इस तरह की कोई जमाद बनाकर नफल नमाज पढ़ना इससे कोई सवाब नहीं मिल सकता है बलके बुड़ा आपे गुना मिले का इसलिए कि हमारे यहां नवाफिल की जमाद जाइज नहीं जमाद सिर्फ उनी नमाजों के साथ मखसूस है जो मैंने पढ़ा है कल के दिन हम रोजा रहे है और जो बात मखसूस दोर कर कहनी है वो ये है कि ये सारी अबादत और ये सारी फ़सीलत जो है वो दरज़े इस तहबाब में कि ये सब करना मुस्ताहर है इन सब चीजों के करने में हम कोई ऐसा काम ना करें कि हमारा सबाब जाएग हो जाए और गुना लासिक हो जाए इससे किसी से तू तू में जबड़ा हो जाए को अलब गुरूज कर ले तो मेरे दोस्तों पर बज़र को ये राद हमें इसले नहीं मिली है कि हम अपनी छोटे से जजबात की तस्कीन के लिए हम इससे अकारत जाने पूरी राद जाना भी जरूरी नहीं है लेकिन जितना करें हम पर्फेक्ट करें हमारी ये कोशिश हो को तम सकम आज की राद हमारी जास से किसी को तक्दीफ न पुचे आप अन्ताजा करें कि जनब रसुल्लाह स्ब्सक्राइब अपनी बीवी की अपनी रायत करने है इसलिए मेरे दोस्तों अल्ला की रह्मत जोश में है और ये मौके बार बार नहीं आते है बात का कुछ वख़ा है इन वख़ों को वसूल करना ये अकलमत लोगों करना है उश्यार वही लोग होते हैं जो वक्त से पहले मन्सुमा बनाते हैं और वक्त पर वो काउंट करते हैं इसलिए आख का जितना हिस्सा गुज़र गया है हम अल्ला की जनाब में कि अल्ला आज आप देने ही के लिए बैठें और हमारी जबुरते अतनी है कि अल्ला हमसे ज़्यादा आप जाम दे और साथ साथ हमें इस वक्ते पूरी उमत का के दर्द का एहसास होना चाहिए कि आज हम बड़े इत्मिनाम के साथ मस्जिद की खाली पर बैट कर जबंके के लीचे हम इस तरह का भ्रयान सुन रहे हैं और हमारे लिए अबादत का इतना खुश्वार मौदा है लेकिन इसी इसलाम और इसी दीन के नाम पर दुनिया के मुक्तरिफ खितों में लोग बे आसरा हैं बे सहारा हैं उनका हर पल इस अंदाज पर बज़नता के पताने हम क्या हो जाए हम अपने उन दीनी भाईयों के लिए भी आज की रात में उनके लिए दौा चलते चलते हम अपकी बात को नहीं पर पतम करते हैं चुक्के शविवरात में जो कुछ करना है तो इस पसार के साथ वो बात आ गई अधिस इस पाक में आता है जिए जनाब रसुल अलाग सिर्लाग अले सल्म वैदुल्ह में तश्रीफ लाए तो आप में देखा कि एक बग्दू एक गवार वो तवाफ कर रहा है और वो कुछ अल्लागी हम तो सना कर रहा है लेकिन कम पढ़ा लिखा शखस है इसलिए तलफूस की सही अदाईगी या एक दिहाती जिस अंदास पर अपने रभ को याद कर सकता है वो इस तरह कर रहा था अल्लाग तुबारक वत अल्लाग को अपने बंदों का खुदूस पसंदू लाए जिए मौना रूम ने अपनी मसनवी में लिखा है कि अदर गूसा अलिएस सलातु निए वो ये दूर पर जा रहे थे मैं आपको बहुत अच्छे से नहलाता एल्ला हम आपको चेल लगाते हम आपको गंधी करते हम आपकी जूई निकालते एल्ला हम आपके साथ ऐसा करते ऐसा करते अदर गूसा अलिएस सलाव तो करने लगी वो प्यादब मुझे मालूम नहीं कि अधरा जिसमा और जिसमानास से पाक है अल्ला को तेरे वुज़रे लिए की ज़रत है तेरे कंगा करने की ज़रत है अदर गूसा अलिएस सलाव नभी है तो बेचारा चुप हो गया तो ठीच गलती हो गई जब मुझे अलिएस सलाव धूर पर गए और अल्ला तवारे को टाला नहादर मुझे से का है मुझे तूम तो नभी हो तूम तो बंदों को रब से जोड़ने के लिए आदे लो वह मेरा बंदा कितने धुन में वो मुझे मुहपत से याद कर रहा था तुम ने उसका वो सिलसला तोड़ दिया दूर बराए तुम तो जो है जोड़ने के लिए आए थे ना कि तुम जो है बंतों को उसके रफसे तोड़ने के लिए आए तो बंदे की कौन सी अदा किस अन्दास पर पसंद आ जाए बस खुरूश शर्ट दे लिए लिए अल्ला दिल के जस्बात को दे लिए तो जनब रसुल ना सुन लिए उसी के नकल में उसके जुबला कहते जा रहे थे पीछे पीछे कुछ देर के बास उस बंदू को इहसास हुआ कि कोई शख्स मेरा ताफू कर रहा है और मेरी नकल उता रहा है जब पीछे बढ़ दे तो देखा कि एक शख्स है जो मेरी नकल उता रहे है तो उस बंदू ने कहा देख फुलाने तुम नकल मेरी उतादा मेरी मजाग कर रहा है कल ख्याबत के दिन मैं अल्ला से तुम्हारी शिकायत कर रहा है जनब रसूल उल्ला स्थ लिए ने कहा भर ऐसा मत कर मुझे माफ कर दे इसके बाद कहने लगे तुम मुझे जानते हो, मैं कौन हूं? कहने लगे ने, मैं नहीं जानता कौन हूं? आप मुझे खरिमाया कि मैं अल्ला का बेगंबर मुहमद अरुर रसूल ल्ला हूं तो शक्क्स फूरा का नहुट मुह पंगिर गया और कहने लगा कि Алlough अलнова की रसूल संनललाव भल्सले सल्म हमने आपको पहचाना नहीं था आप मुझे माफ कर देए तिम फ्तुम हुई और उसके बाथ अल्ह की रसूल संनललाव भल्स DO worthकला कल साथ के दिन से आला कमारी उबादत फरमाए तो बत्तु नहीं का है कि रिल्ला के रसूल कल मैदाने पहशर में हिसाब होगा अगर अगर अल्ला मेरा हिसाब लेगा तो मैं भी अल्ला से हिसाब लेगा मैं देले के तुम आला से हिसाब लोगे मैं देले कि हा आला से पूछूँगा ऐ आला मेरे नाजादाने या आपकी रहमत जादा आप मेरी नेगीों को देखकर मुझे बदला देंगे कि आपके खजाने में किसी चीज की कमी है और वो इस तरह बोलता रहा यहां कुट के वो खिल भी रोता रहा जनाब रसुल लूह सलएलदा को रोते रहे और जनाब रसुल लूह सले ने फरमाया कि इस बड्रो चुम्ले ने पुरे आसमान जमीन को रोना थी जब आत्मी अल्ला से इस तरह की तवक्व रखता है तो फिर आप आती है और आज तो जोश में अल्ला की रहमत आई दी है इसलिए हम अल्ला के सामने हाग उठाएं कि अल्ला तबारक बताला हमारी जिन्दगी में अब तक जतनी स्याई है गुना की जतनी पुदूरते हैं जिसकी गुन्याद पर ए अल्ला आग की मारफत का नूर हमारे सीनों में तक डिम कर सका है हम नमाज पढ़ते रहे लेकिन नमाज की कैफित हमारे जिन्दगी भे नहीं आई है इसलिए चलते हैं अल्ला के सामने हाग खैलाते हैं अल्ला को जो अदा पसंद है बंदों की اللہ हम सब को उस आदा का आदी बना दे और वो सारी चीजें हमारे जिन्दगे से दूर हो जाएं जिस से अल्ला नाराज होते हैं इसलिए अल्ला तबारक उताला हम सब की कही सुनी बातों परहमें की तुफिक अता फर्माएं तुआ हो जावा ना ना चावणरी बना यो सी आवारी बना भी बनावणरी और गोसा आदा की की बना भी जाएं